तो देखिए, हमने एक शब्द लिखा था यहाँ पर, प्रेम। शुरुआत से करते हैं। प्रेम पर हम लोग चल रहे थे कि ढाई अक्षर प्रेम का पढ़े सो पंडित होए। अब प्रेम है क्या, यहां देखिए आप, तो हमको किसने बनाया? आप लोग ने खूब सुना है कि चित्त जल पावक गगन समीरा पंच तत्व मिल बना, यानी धरती पानी हवा आकाश अग्नि से मिलकर के मेरा शरीर बना है, ठीक है ना? इसमें कोई शंका संदेह तो है नहीं। अब आगे देखिए, तो क्या मेरा ही शरीर बना इनसे मिलकर के? नहीं, इनसे इस धरती पर जितनी भी जीव जगत की माया है ना, इस पंच महाभूत ने सबका शरीर बनाया है। चींटी से लेके हाथी तक और दूब घास से लेके बरगद के पेड़ तक, जलचर थलचर नभचर, सभी का जीव, सभी जीवों का शरीर किससे बना है? धरती पानी हवा आकाश एवं अग्नि से। और जैसे मैं आपके सामने हूं, मेरा शरीर भी इन्हीं पांच तत्वों से मिलके बना, लेकिन मैं खड़ा हूं, मैं बोल रहा हूं, किसकी बदौलत? एक चेतना है, एक आत्मा है, एक ऊर्जा है। तो शरीर तो इनसे बना है, लेकिन ये आत्मा, चेतना, ऊर्जा, ये जिंदा दिली किसकी बदौलत है? परमात्मा। तो हमको ऑलवेज खेती का विषय शुरू करने से पहले अगर प्राकृतिक खेती को किसी को ठीक से आत्मसात करना हो तो ये मान लेना पड़ेगा कि सारा खेल इनका है, किनका? परमात्मा का और पंच महाभूत का। तो खेती हम कहां करेंगे? खेती हम पंच महाभूत में ही करते हैं। वनस्पतियां, खेती क्या है? खेती का मतलब है डिफरेंट टाइप की वनस्पतियों को उगाना, वनस्पति जगत, ये मैंने बोला। धरती पानी हवा आकाश अग्नि, ये वनस्पतियों का निर्माण कर सकती हैं और इन्हीं से होता ही है। और हम खेती किसकी करते हैं? इन्हीं की तो करते हैं। फसल क्या है? फसल क्या है? वनस्पति तो है। अब यहां पर पढ़े लिखे लोगों ने दो भाग कर दिया, ये क्रॉप है और ये वीड्स है, ये फसल है, ये खरपतवार है। खरपतवार का मतलब है जो आपके लिए अनुपयोगी हो, जो आपने बोया नहीं है, जम गया है। समझना बात, जो किसान ने बोया नहीं है लेकिन जम गया, उसको क्या बोलते हैं? अब हमारी सोच कितनी बड़ी होनी चाहिए थी। मुझे यह सोचना चाहिए था जो मैं नहीं बोता और जम जाता है, गेहूँ तो मैं बोता हूँ, और कई बार उसमें कहा गया है कि गेहूँ का फसल बोया था लेकिन साहब जर्मिनेशन कम हुआ, यानी कि वो बीज कुछ खराब था। और यहाँ जो खेत में जम गया है वो तो हमने बोया भी नहीं था, वो कैसे जम गया? नाना प्रकार के वीड्स जम गए। तो हमारी ड्यूटी है कि इसके बारे में जरा दो मिनट रुकें और सोचें कि जो मैं प्रकृति में बोता नहीं हूँ और जम जाता है उसके पीछे का रीजन क्या है। देखिए आप, धरती, पानी, हवा, आकाश, अग्नि ने नाना प्रकार की वनस्पतियाँ बनाई, नाना प्रकार के जीव यानी जलचर, थलचर, नभचर बनाए, और लास्ट में ज्ञानावतार मनुष्य आया। और खेती कौन करता है? मनुष्य। तो ये मनुष्य क्या सोच रहा है? ये मनुष्य कि ये सिस्टम मेरा है, इस सिस्टम में मैं गेहूँ बो करके, गन्ना बो करके, कपास बो करके अपना धन कमाऊँगा, अपने जीवन को समृद्धशाली बनाऊँगा, मैं हंसूंगा। और जो प्रकृति ने और कुछ बोया है ये नहीं समझ पाया कि जो चीजें बिना बोए उगती हैं उनके पीछे का रहस्य क्या है। तो फिर देखिए, धरती में उगा है ना, धरती क्या है? माँ। क्या है? क्या मेरी अकेले माँ है? ये जो नाना प्रकार के जीव जंतु हैं उनकी भी माँ है। तो जलचर के लिए, थलचर के लिए, नभचर के लिए धरती ने तुमने लिए अपने लिए बनस फसल बोई है, धरती ने अब कुछ और भी वनस्पतियाँ बोई हैं। उसे पता है कि ये फसल तो आदमी काट ले जाएगा, लेकिन जो शेष चीजें बचेंगी वो दूसरे प्रकार के जीव जंतुओं, पक्षियों के लिए काम आएँगे और वो लास्ट में हमारे ऊपर ही उड़ेल देंगे। यानी धरती को अपनी उर्वरता का भी ख्याल रखना है, क्योंकि निरंतर चौरासी लाख योनियों का भरण पोषण करना है। तो धरती अपने शरीर में के स्वास्थ्य के लिए वो जो उसमें जीवांश बनना है, उसमें जो एनर्जी निकलनी है, उस एनर्जी को निरंतर निकालते रहने के लिए अपना मेंटेनेंस भी करती है। लेकिन मैं भूल जाता हूँ, भूल गया ना, वीडी साइड लिया और मारने चल दिया। अब आप समझिए, और ये आदमी क्या कहता है, जो वीडी साइड डाल करके खरपतवारों को मार रहा है, ये क्या कहता है इसको? ये साइंस है, ये टेक्नोलॉजी है। मैं कहता हूँ ये मूर्खता है, ये ना समझ है, आपकी अज्ञानता है। तो खेती का विषय क्या है कि हमको देखना है कि हमारा रचनाकार, हमारा रचनाकार हमको जिंदा रखने के लिए कैसा कैसा उसका मैनेजमेंट है। तो प्रकृति के मैनेजमेंट को ठीक से समझना, और उसके अनुरूप जीवन जीना, ये क्या कहलाता है? प्राकृतिक खेती। और अगर मैं ऐसा करता हूं तो हमको फिर किसी चीज की जरूरत नहीं है। जिसने अपनी सौंप दी प्रभु को लंबी डोर, उलझ कभी सकती नहीं पकड़े नंद किशोर। देखिए आप, आप अभी उर्वरक डालते हैं, आपको बताया गया फसल बोएंगे तो उर्वरक देने पड़ेंगे। ये मन में भर दिया गया क्या? वैज्ञानिकों ने अच्छे उत्पादन के लिए उर्वरक तो देने ही पड़ेंगे, और यह मेरे दिमाग में भर गया, भर गया ना। हम कहते हैं सवाल यह है कि उर्वरक क्यों देने पड़ेंगे। यहां से चलिए, एक विचार आया कि फर्टिलाइजर देना बहुत जरूरी है, देना ही पड़ेगा। एक विचार यह आया, भाई नहीं देंगे तो, तो किसी ने कहा उत्पादन गिर जाएगा। अच्छा, अगर उर्वरक देंगे तो उत्पादन बढ़ जाएगा। बोले हाँ बढ़ जाएगा, लेकिन प्रोड्यूस की क्वालिटी, क्वालिटी पर कोई बात ही नहीं करता। तो मैं कहता हूं उर्वरक दे, जब फसल बोएंगे उर्वरक देने पड़ेंगे, और जब ये मैं यहां से शुरू करूं क्यों देने पड़ेंगे, तो जाहिर सी बात है कि मां की सामर्थ्य अब, ये जो धरती मां है ना, इसकी सामर्थ्य अब फसल को पोषण, पोषक तत्व उपलब्ध कराने की रही नहीं है। तो फिर अगला सवाल, क्यों नहीं रही है? तो पता चलेगा कि मेरी सत्तर साल की खेती करने का जो तौर तरीका था वो इतना गंदा था, उतना अज्ञानता भरा था कि उसकी वजह से मां की कोख बंजर होने की कगार पर पहुंच गई है। तो चलो अब मेरा ड्यूटी बनती है, तो क्या मैं निरंतर उर्वरक दे के फसल पैदा कर सकता हूं? अभी तो चालीस साल से कर रहा हूं, और कितने साल तक ये सिलसिला चलेगा? आप दिमाग से काम लेना तो आपको उत्तर मिलेगा कि अब ये उर्वरक दे करके फसल पैदा करने का सिलसिला भी बहुत लंबा नहीं चलेगा। तो फिर अगर लंबा नहीं चलेगा तो मेरी आने वाली संतानें यहां क्या करेंगी?
तो एक उत्तर मिलेगा, आगे आने वाला समय बहुत ही गंभीर है, खराब है और बहुत बड़ी आपदाएँ आने की संभावना है। तो हमारा ड्यूटी क्या बनती है एज ए ह्यूमन, क्योंकि आप ज्ञानावतार हैं, सबसे श्रेष्ठ रचना है, आपके कर्म भी सबसे श्रेष्ठ होने चाहिए। तो श्रेष्ठ मनुष्य की सोच यह कहती है कि मैं अब धरती की उर्वरता को ठीक करूंगा, क्योंकि ये स्थायी है। अगर मुझे अपनी फसलों की उत्पादन लागत घटानी है, समझना विषय को, अगर मुझे अपने फसलों की उत्पादन लागत घटानी है, अगर मुझे खाद्य पदार्थों की गुणवत्ता को सुधारना है, अगर मुझे बीमार नहीं होना है, और अगर मुझे अपनी आने वाली संतानों की फिक्र है, तो धरती चूंकि माँ है, इसलिए धरती की उर्वरता को सुधारना मेरा परम कर्तव्य है। ये देश के किसानों को जान लेना चाहिए। जो जल्दी जान लेगा फायदे में रहेगा, और जो देर में जान पा जानने का प्रयास करेगा तो उसके लिए कई बार मेरे मुंह से निकल जाया जाता है कि तुम जब जानने का प्रयास करोगे तब तुम जानने लायक ही नहीं रहोगे। इसलिए वक्त है कि अभी से जान लिया जाए और इसको अपना लिया जाए। तो अपनाना क्या है? सिंपल सी कहानी। तो मैंने बोया कि फसल बोएंगे तो हमें उर्वरक देना पड़ेगा, और मैं प्राकृतिक खेती में कहता हूं मुझे उर्वरक नहीं देना। तो क्या करना है, हमको जमीन में जीवांश कार्बन बढ़ाना है। क्या करना है? केवल एक चीज है, जीवांश कार्बन बढ़ाना है। अभी आप मिट्टी की जांच कराते हो तो उसमें लिख के आता है ना आपके खेत में जीवांश कार्बन इतना है। अब समझना, जैसे मैंने ऊपर लिखा था प्रेम का डेफिनेशन समझो, प्रेम की परिभाषा क्या है। ऐसे ही मैंने कहा कितनी बार मेरे साइंटिस्ट बोलते हैं, कितनी बार किसानों के हेल्थ कार्ड में लिख के आता जीवांश कार्बन, जीवांश कार्बन, जीवांश कार्बन, जीवांश कार्बन कम हो गया, कम हो गया। छोड़ो यार, कम हो गया। पहले तुम ये बताओ जीवांश, अगर ये दो शब्द समझ लिए तभी जीवांश कार्बन बढ़ेगा। अभी तो मुझे ये इसका शब्द का अर्थ ही नहीं समझ में आया। बोले क्या होता है जीवांश कार्बन? किसान पूछता है ना, बाबूजी जीवांश कार्बन क्या होता है? तो पढ़ा लिखा क्या बोलता है, अरे जीवांश कार्बन मतलब सॉइल में ऑर्गेनिक कार्बन। देखिए आप मजे की बात, किसान पूछता है बाबूजी जीवांश कार्बन क्या होता है? तो पढ़ा लिखा क्या, अरे वो जो ऑर्गेनिक कार्बन होता है ना उसी को जीवांश, उसको भी नहीं पता। रियलिटी बता दूं, ये विषय इसकी जो ओरिजिनल व्याख्या है जीवांश की और कार्बन की, बहुत कम लोगों को पता है। जीवांश, एक क्वेश्चन है, what is जीवांश? जीवांश क्या है?
और जीवांश की क्या जरूरत है खेत में? तो सिंपल वेद में जाएंगे तो लिखा है जीवे जीव आहार, जीव ही जीव का भोजन है। हम जिंदा जीव को मार करके खाएंगे, हम जिंदा वनस्पतियों को उखाड़ करके खाएंगे, हम गेहूं को पीस करके खाते तो गेहूं में भी बीज होता है, जमने की सामर्थ्य होती है, वो भी जिंदा होता है। ये सारा संसार, ये जो जलचर, थलचर, नभचर है ना, सब के सब जो है ना एक दूसरे पर डिपेंड है। अब ये वनस्पतियां, मैंने बोला था वनस्पतियां, वनस्पतियों को जीव खाते हैं और हम किसको खाते हैं? हम वनस्पतियों को भी खाते हैं और जीवों को भी खाते हैं। कुछ जीव केवल वनस्पतियां खाते हैं, कुछ जीव वनस्पतियां भी खाते हैं और जीव भी खाते हैं, कुछ जीव वनस्पतियां नहीं खाते, केवल जीव खाते हैं। और ये वनस्पतियां भी जीव ही खाती हैं, वनस्पतियां भी। बस इतनी चीज कोई नहीं बता पा रहा है कि वनस्पतियों का असली भोजन जीवांश है, जीवों का अंश ये शिकार नहीं करती। डिफरेंस कितना है? वनस्पति किसी को मार करके, केंचुए को, दीमक को, माइक्रोब्स को, किसी को मार करके नहीं खाती, लेकिन हाँ ये प्रतीक्षा करती है कि जिन लोगों ने मुझे खाया है,
वो जब मरेंगे तो हम खा लेंगे।
जिन लोगों ने मुझे खाया है, जब वो मरेंगे, मिट्टी में मिलेंगे, तो उनके जीव के अंश को, जीव द्रव्य को मैं खाऊंगी। ठीक है ना? तो ये जीवांश खाते हैं। और जीवांश क्या खाता है? अब जीवांश बनता कैसे है? छोटे छोटे सूक्ष्म जीव, ये जब मरेंगे, अब ये क्या खाएंगे? अब छोटे हो चाहे केंचुआ हो चाहे दीमक हो, ये क्या खाएंगे? ये कार्बन खाएंगे। जैसे केंचुआ, दीमक, मैंने बोला कभी भी केंचुआ दीमक किसी जिंदा पौधे को नहीं खाते ना, ये डेड टिश्यू को खाएंगे। और जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, सूक्ष्म जीव हैं, जो बेनिफिशियल है, वो भी कभी जिंदा जीव को, जिंदा वनस्पति को नहीं खाते। जब वनस्पति डेड हो जाती है तब तो मरी हुई वनस्पति, पेड़ कट के गिर गया, अब ये कार्बन है। जब तक पेड़ खड़ा था तब ये पेड़ था, जब पेड़ गिर गया, सूख गया, तो इसके द्वारा जो पदार्थ निकलने, कार्बनिक पदार्थ, कार्बनिक पदार्थ से जो निकलेगा उसका नाम होगा कार्बन। और उस कार्बन को खाते हैं ये जीव, सूक्ष्म जीव, और इनकी लाइफ होती है छोटी। ये मर कार्बन खाते हैं, मरते हैं, कार्बन खाते हैं, मरते हैं। जो मरते हैं उनको फसल लेती है और फसल फिर वही गिरती है। एक चक्र ऐसे चलता रहता। अगर इस साइकिल को मैं कंप्लीट होने दूं समझना बात। अगर धरती में मैं इस चक्र को कंप्लीट होने दूं, यानी धरती में कार्बनिक पदार्थ खूब ऐड करूं और वहां जो सूक्ष्म जीव उनको मरने ना दूं, और अगर मर गए हैं तो जीवामृत के माध्यम से वहां इनाकुलेट कर दूं, फिर फर्दर मैं केंचुआ नहीं मारूंगा, दीमक नहीं मारूंगा, कोई भी ऐसा इंसेक्टिसाइड नहीं डालूंगा जिससे ये जीव जगत की माया मत नष्ट होने पाए। कार्बनिक पदार्थ डाल रहा हूं, वर्षा ऋतु में खेत से जो जीवांश बना, अगर जीवांश बन गया और खेत की मेड़ नहीं है तो जीवांश वर्षा ऋतु में आपके खेत से रनाफ से निकल जाएगा। इसलिए मैंने मेड़ बना दी, निकलने नहीं दे रहा हूं। कार्बनिक पदार्थ डाला है, उसको ये सूक्ष्म जीव खाते हैं, जीवांश बनता है। और ये जीवाणु जो है या तो केमिकल से मरते हैं या हीट यानी गर्मी से मरते हैं। तो खेत की मेड़ अगर नंग, खेत मेरा नंगा है तो अप्रैल मई जून के महीने में मरेंगे। आपने कहा मैंने तो दो साल से कोई इंसेक्टिसाइड नहीं डाला साहब, फिर भी नहीं है। ओके, तुम्हारे खेत में छाया नहीं है, प्रोटेक्शन कहाँ मिलती इनको, गर्मियों में मर गए, ठीक है ना। तो मैंने कार्बनिक पदार्थ दिया, जीव दिए, खेत की मेड़ बनाई, खेत की मेड़ पर पेड़ लगा दिए। दो साल तीन साल प्रतीक्षा करो और आप देख लेना, अब आपको रासायनिक उर्वरकों की कोई जरूरत। तीन साल चार साल के प्रयास के बाद जिंदगी भर के लिए इनको वॉश आउट कर दिया। यही करना पड़ेगा।